नमस्कार दोस्तों, wealth sky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कल से जो नई सीरीज स्टार्ट हो रही है उसमें कैसा डाटा बन रहा है और मार्केट का क्या ट्रेंड हो सकता है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते और समझते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पर, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखो आज की क्लोजिंग 14867 पे Nifty क्लोज हुआ है और कह सकते हैं डे लो से पूरी रिकवरी आई, क्योंकि हम एक गैप अप ओपनिंग हमने खोले थे और गैप अप ओपनिंग के बाद हमने सेलिंग देखने को मिली और सेलिंग के बाद रिकवरी देखने को मिली जो कि काफ़ी अच्छी थी। अब यहाँ पे अगर हम समझने की कोशिश करें कि कल से क्या होगा तो उसको जानते हैं और देखते हैं। सबसे पहले Nifty का चार्ट, यहाँ पे अगर हम Nifty के चार्ट में देखें तो वो देखो सिंपल सी चीज़ थी, यहाँ पे इसको हटा देते हैं। ये चैनल Nifty फॉलो कर रहा है पिछले तीस तारीख के से, आपको दिख रहा है यहाँ पे इसने ये यहाँ पे कल के दिन में जो लो बना था चौदह हज़ार छः सौ बहत्तर, आज के दिन में इसने जो ऊपर एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, गैप अप ओपनिंग के बाद हमने सेलिंग देखने को मिली, चौदह हज़ार सात सौ पे सपोर्ट लेके एक रिकवरी देखने को मिली। तो ऊपर एग्जैक्टली जो ये रेजिस्टेंस था मार्केट ने वहीं पे रेजिस्टेंस लेके क्लोजिंग दिखाई है। अब क्या होगा, देखो सिंपल ही चीज़ है, ये चैनल है, इस चैनल का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन ही मार्केट की डायरेक्शन को बताएगा। अगर हम दोबारा से नीचे आने लगते हैं तो कहीं ना कहीं दोबारा से हम चौदह हज़ार छः सौ पचास तक गिर सकते हैं। और अगर इस चैनल का ब्रेकआउट होता है तो ब्रेकआउट होने में सिंपल सी चीज़ क्या है कि अगर ब्रेकआउट होता है तो नेक्स्ट टारगेट आपका पंद्रह हज़ार पचास तक का हो सकता है। लेकिन फ़िलहाल ऐसा लग नहीं रहा है कि ये पंद्रह हज़ार के ऊपर टिक सकता है। पंद्रह हज़ार के ऊपर टिकने में जो एडवांटेज रहेगा वो रहेगा ग्लोबल मार्केट का कल, क्योंकि जैसा कि पता है आपको नैस्डैक ने कल एक अच्छा खासा रनअप दिखाया था, तो उसी के बेसिस पे आज हम एक गैप अप ओपनिंग में खुले, गैप अप ओपनिंग के बाद हमने प्रॉफिट बुकिंग दिखाई और फिर रिकवरी दिखाई है। तो कल अगर हम चौदह हज़ार नौ सौ के ऊपर ट्रेड करते हैं तो फिर जो नेक्स्ट टारगेट हो सकता है वो करीब चौदह हज़ार नौ सौ सत्तर तक का हो सकता है। चौदह हज़ार नौ सौ सत्तर और पंद्रह हज़ार का टारगेट रह सकता है। जो मैक्सिमम टारगेट जो फ़िलहाल फील हो रहा है वो पंद्रह हज़ार पचास का ही हो रहा है। पंद्रह हज़ार पचास के ऊपर अगर हम क्लोज दे देते हैं या पंद्रह हज़ार के ऊपर क्लोजिंग देने लगते हैं तो फिर मार्केट के लिए चांसेस बनेंगे कि पंद्रह हज़ार तीन सौ या फिर नया लाइफ टाइम हाई बनाने की तरफ बढ़ सकता है। लेकिन फ़िलहाल हमारे लिए जो मैक्सिमम टारगेट है वो पंद्रह हज़ार पचास का है। अगर Nifty चौदह हज़ार आठ सौ नब्बे को पार करके टिकता है, यानी चौदह नौ सौ के ऊपर टिकता है, और अगर ये ऊपर टिकने में कामयाब रहता है तो ही पंद्रह हज़ार पचास का टारगेट रहेगा या पंद्रह हज़ार का मान के चल सकते हो। और ये ज़्यादातर कंडीशंस होगी गैप अप में ही, क्योंकि आपको पता है ऑपरेटर्स और जो भी मार्केट को चलाते हैं वो कभी भी रियल टाइम में एक लेवल को ब्रेक नहीं होने देते हैं, फिर गैप अप करा देते हैं। गैप अप होने के बाद रिटेल पीपल सोच नहीं पाता कि एक्चुअल में करे क्या, कि ऊपर चौदह हज़ार नौ सौ के ऊपर खुल रहा है, बाय करे या सेल करे, पता लगता है वो बाय करता है वहाँ से वो गिरा देते हैं, या वो सेल करता है वहाँ से भगा देते हैं। तो ये एक गैप अप ओपनिंग की कंडीशन में मार्केट का एक डायरेक्शन व्यू पूरा पूरा चेंज हो जाता है कि सेंटीमेंट कैसा बनता है उस टाइम। तो इस चीज़ पे ज़रूर आपको ध्यान में रखना है। अगर हम यहाँ से गिरना स्टार्ट करते हैं दोबारा से तो फिर चांसेस बनेंगे कि देखो हमने ये जो लेवल है इसको एक बार अटैम्प्ट अगर हमने रिकवरी के साथ देखा जाए तो एक बार अटैम्प्ट यहाँ पे कर लिया है, तो कहीं ना कहीं अगर ये दोबारा नीचे आता है तो यहाँ से सपोर्ट लेके फिर बाउंस हो सकता है। तो हम कहीं ना कहीं पंद्रह हज़ार से लेके चौदह हज़ार छः सौ के बीच में ही ये आने वाली दो सीरीज़ को काट सकते हैं, या फिर चौदह हज़ार पाँच सौ से लेके पंद्रह हज़ार सौ के बीच में ही हम ये दो सीरीज़ में कामकाज कर सकते हैं। अगर Bank Nifty की बात करें यहाँ पे तो Bank Nifty भी इम्पॉर्टेंट लेवल है, चौंतीस हज़ार पार करता है, उसके बाद यहाँ पे चौंतीस हज़ार तीन सौ और चौंतीस हज़ार तीन सौ पार करता है तो देन हम चौंतीस हज़ार सात सौ की तरफ बढ़ सकते हैं। ये और ये सारे लेवल पार करना बहुत ज़रूरी है और इनके ऊपर टिकना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ओवरऑल अगर हम देखा जाए तो स्टिल हम डाउन ट्रेंड में ही ट्रेड कर रहे हैं। भले हम एक कंसोलिडेशन कर रहे हैं एक बड़ी रेंज के अंदर, लेकिन फ़िलहाल एक डाउन ट्रेंड में ही ट्रेड कर रहे हैं। अब कल का ट्रेडिंग सेशन इंपॉर्टेंट रहेगा, अगर ये कल ऊपर जाके क्लोज होता है तो शायद डाउन ट्रेंड हमारा कंप्लीट हो सकता है, फिर हम अप ट्रेंड में आ सकते हैं। देखेंगे कल कैसा रह सकता है ट्रेडिंग सेशन। अगर हम ग्लोबल मार्केट की बात करें तो फ़िलहाल देखो <clears throat> यूएस आपका 28 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है, नैस्डैक आपका 145 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है। लेकिन अब एक चीज़ ये समझ लीजिए कि देखो नैस्डैक में जो जंप आया है इसके बिहाफ पे मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, तो ये कहीं ना कहीं अपने रेजिस्टेंस के पास पहुँच रहा है। ये आप देख रहे हो, ये एक रेजिस्टेंस है तेरह हज़ार तीन सौ का, इसके ऊपर की क्लोजिंग ही यहाँ पे कंफर्मेशन होगा कि यहाँ से एक ये जो फॉल आया था ये टेम्प्रेरी प्रॉफिट बुकिंग थी और मार्केट अब ऊपर एक नया लाइफ टाइम हाई बनाने के लिए तैयार हो रहा है। अदरवाइज़ ये यहाँ से ये गिर सकता है, क्योंकि चांसेस वेरी हाई कि ये एक रेजिस्टेंस है जो कि पंद्रह फरवरी से बना है और हमने पूरा मार्च निकाल दिया, अप्रैल स्टार्ट हो रहा है। तो अगर ये निकलता है तो आप समझ जाइए कि हम भी अप ट्रेंड में रहेंगे या फिर गिरावट पे बाइंग आती रहेगी यहाँ पे। और अगर यहाँ पे ये दोबारा से रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ आता है तो फिर हमारी भी रेंज वही रहेगी चौदह हज़ार तीन सौ से लेके पंद्रह हज़ार तीन सौ। ये हज़ार पॉइंट के अंदर हम महीना गुजार देंगे और इस महीने में हमारे पास जो रेंज है वो यही रेंज है। अगर हम ऑप्शन चेन में समझने की कोशिश करें, देखो ऑप्शन चेन में हम मंथली सीरीज़ को अगर मैं फोकस करूं तो यहाँ पे देखो मंथली सीरीज़ में क्या हो रहा है, ठीक है। एक बार इसको रिफ्रेश कर देते हैं। मंथली सीरीज़ में ये मंथली सीरीज़ है। अब मंथली सीरीज़ में अगर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट देखा जाए तो कहाँ पे बन रहा है आपका? आपका हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट देखो पंद्रह हज़ार की कॉल पे बना हुआ है, जो कि सत्ताईस हज़ार चार सौ तेरह कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे जुड़े हुए हैं। इसके बाद ऊपर की तरफ जो है वो पंद्रह हज़ार पाँच सौ है, जहाँ पे कि one eight eight five nine contracts यहाँ पे जुड़े हुए हैं। ठीक है, नीचे की तरफ जाते हैं तो नीचे की तरफ हमारे पास जो है चौदह हज़ार पाँच सौ पे चालीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट जुड़े हुए हैं, हैं और इसके बाद नीचे जाते हैं तो चौदह हज़ार पे हमारा fifty two two thirty three contract जुड़े हुए हैं। तो अगर हम इससे एक अंदाज़ा लगाने की कोशिश करें, देखो पंद्रह हज़ार की कॉल पे सत्ताईस हज़ार चार सौ तेरह कॉन्ट्रैक्ट है, पंद्रह हज़ार की पुट पे आपको कितना है, यहाँ पे one five nine nine six contract दिख रहे हैं। लेकिन अगर हम ओवरऑल रेंज की बात करें तो देखो चौदह हज़ार पाँच सौ पे चालीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट और पंद्रह हज़ार पे कॉल साइड पे सत्ताईस हज़ार चार सौ तेरह कॉन्ट्रैक्ट हैं। तो कहीं ना कहीं मार्केट ये समझ रहा है कि ये जो चौदह हज़ार तीन सौ से लेके पंद्रह हज़ार तीन सौ की जो रेंज है इसी के अंदर ही Nifty कामकाज करेगा। तो इसीलिए यहाँ पे देखो चौदह हज़ार पाँच सौ की पुट बेच रखी है, ठीक है, अभी जो प्रीमियम चल रहा है वन फोर्टी एट चल रहा है। पंद्रह हज़ार की कॉल बेच रखी है, प्रीमियम चल रहा है टू सिक्सटी नाइन। अगर इसको कोई बनाता है तो नीचे वो कहाँ तक प्रोटेक्शन है, चौदह हज़ार पाँच सौ की पुट का वन फोर्टी एट यानी अराउंड चौदह हज़ार तीन सौ तक प्रोटेक्टेड है। और ऊपर अगर वो ये कॉल सेल करता है टू सिक्सटी नाइन पंद्रह हज़ार की, तो करीब करीब पंद्रह हज़ार तीन सौ ऊपर प्रोटेक्टेड है। तो ओवरऑल रेंज वही आ रही है चौदह हज़ार तीन सौ से लेके पंद्रह हज़ार तीन सौ तक की। तो इस रेंज के अंदर ही मार्केट ट्रेड करेगा। यहाँ पे जो मंथली जो ऑप्शन राइटर्स हैं वो ये क्लियरली समझ रहे हैं। अब कुछ लोग यहाँ पे हो सकता है चौदह हज़ार आठ सौ का शॉर्ट स्ट्रैडल बेच के बैठे हों, या फिर पंद्रह हज़ार का शॉर्ट स्ट्रैडल बेच के बैठे हों, या फिर चौदह हज़ार सात सौ का शॉर्ट स्ट्रैडल बेच के बैठे हों, क्योंकि अगर चौदह आठ सौ का शॉर्ट स्ट्रैडल की वैल्यू आप देख सकते हो कितनी है, चौदह हज़ार आठ सौ की जो पुट है टू फोर्टी थ्री पे ट्रेड कर रही है, चौदह आठ सौ की कॉल थ्री एट्टी थ्री पे ट्रेड कर रही है, यानी पाँच सौ करीब करीब छः सौ बीस रुपये के आसपास का शॉर्ट स्ट्रैडल है। तो छः सौ बीस के आसपास का मतलब छः सौ का मान के चलता हूँ, तो चौदह हज़ार आठ सौ में नीचे छः सौ, चौदह हज़ार दो सौ और ऊपर छः सौ, पंद्रह हज़ार चार सौ, तो इतना सेफ है, ठीक है। अब इसके बीच में कहीं पे भी एक्सपायरी आएगी तो जिस लोग जिन लोगों ने चौदह हज़ार आठ सौ का शॉर्ट स्ट्रैडल बेच रखा होगा, let us suppose Nifty चौदह हज़ार छः सौ पे एक्सपायर हुआ, तो उनका कुछ ना कुछ प्रॉफिट बनना ही है। लॉस कब है? जब Nifty चौदह हज़ार दो सौ के नीचे एक्सपायर हो जाके या फिर पंद्रह हज़ार चार सौ के ऊपर एक्सपायर हो, वो रेंज अभी बनी नहीं है, तो जाहिर सी बात है कि वो अभी फ़िलहाल तो इम्पॉसिबल सी लग रही है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। अब बहुत से लोग अपने आप को प्रोटेक्शन में भी ले लेते हैं कि वो चौदह हज़ार की पुट या फिर तेरह हज़ार सात सौ की पुट लेके बैठे होंगे, और ऊपर की साइड अगर बात करें तो 15,700 या 15,800 की पुट कॉल लेके बैठे होंगे, क्योंकि प्रीमियम कम हो जाता है, वो मार्जिन कम हो जाता है और एक कह सकते हैं अपने आप को अनसिक्योर कंडीशन से सिक्योर कंडीशन आ जाती है आपकी कि आपने मैक्सिमम लॉस डिफाइन कर दिया। तो कहीं ना कहीं इस रेंज को इस तरीके से प्ले आउट कर रहे हैं स्मार्ट पीपल्स, तो उसी के रेंज में ही मार्केट को रखा जा रहा है। शुरू की जो फर्स्ट सीरीज़ होती है, अगर हम ओवरऑल देखें तो फर्स्ट सीरीज़ में एक ट्रेंडिंग बनता है market, second series, third series consolidation रहता है। थर्ड सीरीज़ का कह सकते हैं हम वेनसडे या ट्यूसडे से यहाँ पे एक अपर रेंज को या लोअर रेंज की तरफ मार्केट भागने की कोशिश करता है। देन फाइनल सीरीज़ में हम दोबारा से ट्रेंडिंग बनते हैं, either the up side either the down side. तो ये एक ट्रेंड है जो पिछले 3-4 महीने से कंटिन्यूसली फॉलो होता हुआ आ रहा है मार्केट के अंदर। अब इसके अंदर बड़े-बड़े गैप अप भी होंगे, बड़े-बड़े गैप डाउन भी होंगे और उसके बाद देखा जाएगा कि मार्केट में एक्चुअल में क्या कंडीशन बनती है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों।